हेलो एवरीवन, आप सभी का Ankush Academy में स्वागत है और मैं प्रियंका। आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे और आपकी एग्जाम की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। झारखंड में बहुत जल्द झारखंड दरोगा की वैकेंसी आने वाली है, तो आप इसकी तैयारी में अभी से लग जाइए। सबसे पहले इस एग्ज़ाम में इस बार जो होगा वो फिजिकल होगा। पहले फिजिकल पास करना होगा, उसके बाद फिर आपको एग्ज़ाम पास करना है। तो आप पहले फिजिकल की तैयारी कीजिए और साथ ही साथ एग्ज़ाम पेपर की भी तैयारी कीजिए। तो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर का सेट चला रहे हैं, तो आज का जो सेट है वो सेट सिक्स है। आज का जो सेट है वो सिक्स है, फाइव तक हो चुका है। जो लोग नहीं देखे हैं आप मेरे चैनल पे जाके सबका प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित में से कौन झारखंड के निर्दलीय मुख्यमंत्री रहे? तो झारखंड के कौन निर्दलीय मुख्यमंत्री रहे? तो वो कौन थे? मधु कोड़ा। और जो मधु कोड़ा थे वो कितने नंबर के मुख्यमंत्री थे? तो पांचवें नंबर के मुख्यमंत्री थे। कितने नंबर के मुख्यमंत्री थे? तो वो पांचवें नंबर के मुख्यमंत्री थे। और इनका जो मुख्यमंत्री का कार्यकाल शुरू हुआ वो कब हुआ? चौदह सितंबर 2006 से। कब? चौदह सितंबर 2006 से इनका मुख्यमंत्री का कार्यकाल शुरू हुआ। तो वन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर टू, मधु कोड़ा ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कितनी बार सेवा की? तो ये कितनी बार सेवा की? एक बार। तो टू का जो आंसर होगा वो C. Question question number three, Hemant Soren ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कितनी बार सेवा की है? तो ये एग्जाम हुआ था 2017 में, तो उस टाइम के अनुसार अगर आंसर देखा जाए तो एक होगा, क्योंकि 2013 में हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री बने थे, फिर ये 2019 में मुख्यमंत्री बने हैं। तो हेमंत सोरेन अभी झारखंड के फिर वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं और अभी वर्तमान में जो हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हैं वो कितने नंबर के मुख्यमंत्री हैं? तो ग्यारहवें नंबर के मुख्यमंत्री हैं। तो अभी के अनुसार अगर आंसर क्या होगा तो दो बार। तो थ्री का जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नतम अवधि के लिए झारखंड के राज्यपाल के रूप में निम्न में से किसने सेवा की? तो किसने सेवा की? तो सी वी पांडे ने। तो फोर का जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर फाइव, अपटेट रॉक फास्फेट झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से किसमें पाया जाता है? तो ये कहाँ पे पाया जाता है? पश्चिमी सिंहभूम। तो फाइव का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, वर्तमान में झारखंड राज्य हर साल विभिन्न प्रकार के खनिजों के कितने लाख टन उत्पादन करता है? तो कितने लाख टन का उत्पादन करता है? 160 लाख टन का उत्पादन करता है। तो सिक्स का जो आंसर होगा वो A. Question number seven, Bokaro steel plant जो एशिया में सबसे बड़ा है, निम्नलिखित देशों में से किसकी मदद से बनाया गया? तो ये किसकी मदद से बनाया गया है? सोवियत संघ से। और बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई। और वहाँ पे जो उत्पादन शुरू हुआ वो कब हुआ? उन्नीस सौ बहत्तर से काम करना शुरू हुआ इस बोकारो स्टील प्लांट में। तो सेवन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर एट, स्वतंत्रता से पहले पूर्वी सिंहभूम जिले का पूरा क्षेत्र किस जिले का हिस्सा था? तो वो किस जिले का हिस्सा था? पुराना मानभूम। तो एट का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर नाइन, झारखंड का कौन सा जिला छत्तीसगढ़ और यूपी के साथ अपने सीमावर्ती हिस्सेदारी करता है? तो कौन सा जिला है जो छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश के साथ अपने सीमावर्ती लगाता है? तो वो कौन सा है? गढ़वा। तो नाइन का जो आंसर होगा वो A. Question number ten, Parasnath Madhuban कहाँ स्थित है? ये कहाँ पे स्थित है? तो ये गिरिडीह जिला में। तो टेन का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर इलेवन, झारखंड में पचास एकड़ जमीन में एक बड़ा टैंक कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ स्थित है? बसंत राय में। तो इलेवन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय झारखंड राज्य में स्थित होगा, तो ये कहाँ पे बनेगा? तो रांची में। तो ट्वेल्व का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, झारखंड की कौन सी जनजाति स्थानांतरण कृषि करती है? तो झारखंड की कौन सी जनजाति है जो स्थानांतरण कृषि करती है? तो सौरिया पहाड़िया। तो थर्टीन का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अनुसूचित क्षेत्र की परिभाषा से संबंधित भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची है? तो वो कौन सी है? पांचवा अनुसूची। तो फोर्टीन का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किस स्तर पर झारखंड में सकल नामांकन अनुपात काफी कम है? तो वो किस अनुपात पे है? वरिष्ठ माध्यमिक स्तर पर। तो फिफ्टीन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा एक बहादुर मार्शल जनजाति है? तो वो कौन सा जनजाति है जिसको बहादुर मार्शल जनजाति के नाम से भी जाना जाता है? तो खरवार जनजाति। तो सिक्सटीन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, डालमी एक पुरातात्विक स्थल निम्न में से किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये कहाँ पे स्थित है? तो स्वर्ण नदी के किनारे स्थित है। तो सेवनटीन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी। क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सुल्तान सूजा की राजधानी थी? तो सूजा की राजधानी कहाँ थी? तो राजमहल। तो एटीन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, औरंगजेब के शासनकाल के दौरान दलील सिंह ने मगर खान को हराया था, जो कि डैश के शासक थे। तो वो कहाँ के शासक थे? तो चाय के शासक थे। तो नाइनटीन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, गौतम बुद्ध का जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पे हुआ था? लुम्बिनी में। तो ट्वेंटी का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बर्फ आयु की गहरी भूमिगत गुफा में पाया जाता है। तो क्या पाया जाता है? इसको गांव। तो ट्वेंटी वन का जो आंसर है वो बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, झारखंड के बहत्तर प्राचीन मंदिरों में गांव मुलुटी से किस वंश का संबंध है? तो वो किस वंश से संबंध है? पाल वंश से संबंध है। तो ट्वेंटी टू का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, चौसा की लड़ाई लड़ी गई थी। तो चौसा का जो युद्ध हुआ था वो कब हुआ था? पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में। तो ट्वेंटी थ्री का जो आंसर होगा वो क्या होगा? D. Question number twenty four, Bharat twenty four, Bharat में झारखंड को वन क्षेत्र के अंतर्गत क्षेत्र के अनुसार डैश स्थान दिया गया है। तो कितना नंबर का स्थान दिया गया है? तो दसवां स्थान दिया गया है। तो ट्वेंटी फोर का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, साल के बीज के लिए महत्वपूर्ण है। तो साल के जो बीज हैं वो किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो औषधि तेल और खाद्य तेल, ये दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। तो ट्वेंटी फाइव का जो आंसर होगा वो क्या होगा? D. Question number question number twenty six, इसके नरम फाइबर की वजह से तकिए और आवरण को कवर करने के लिए निम्नलिखित पेड़ के फल का उपयोग किया जाता है। देखिए किस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है। इसमें एक नरम फाइबर की वजह से तकिए का आवरण करने के लिए किस पेड़ का फल का उपयोग किया जाता है? तो सेमल। तो ट्वेंटी सिक्स का जो आंसर होगा वो क्या होगा? B. Question number question number twenty seven, Jharkhand में निम्नलिखित में से कौन से पार्क अभ्यारण्य में चेरो राजाओं के समय में ऐतिहासिक स्मारक और किले हैं? तो वो कौन सा था? तो बेतला राष्ट्रीय अभ्यारण्य।
तो ट्वेंटी सेवन का जो आंसर होगा वो B. Question number twenty eight, Olympic 1928 में भारतीय हॉकी टीम का पहला कप्तान जयपाल सिंह ने भारत के लिए पहली बार कौन सा पदक जीता था? तो कौन सा पदक जीता था? तो गोल्ड, सोना। तो 28 का जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर 29, झारखंड राज्य का निर्माण किस वर्ष हुआ था? देखिए इस तरह का भी इजी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो झारखंड राज्य का निर्माण कब हुआ? 15 नवंबर 2000। तो 29 का जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर 30, झारखंड के दक्षिण में कौन सा राज्य स्थित है? अगर झारखंड की मैप को देखते होंगे तो झारखंड का जो सीमा लगता है वो पांच राज्यों से लगता है। कितने राज्यों से लगता है? पांच राज्यों से लगता है। तो झारखंड के दक्षिण में है उड़ीसा और उत्तर में कौन सा है? बिहार। झारखंड के झारखंड के उत्तर में बिहार और दक्षिण में उड़ीसा। तो थर्टी का जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। जानेंगे क्वेश्चन, अब इसी अब इसी में जानेंगे सेट एट का क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर वन, झारखंड का पहला मुख्यमंत्री किसे नियुक्त किया गया? तो झारखंड का पहला मुख्यमंत्री कौन थे? तो बाबूलाल मरांडी। तो वन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? C. Question number question number two, Madhu Koda Jharkhand के मुख्यमंत्री के रूप में किस अवधि तक रहे? तो झारखंड के पांचवें मुख्यमंत्री कौन थे? तो ये मधु कोड़ा थे और इनका जो कार्यकाल था वो चौदह सितंबर 2006 से तेईस अगस्त 2008 तक। तो टू का जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी। क्वेश्चन नंबर थ्री, झारखंड की पहली महिला राज्यपाल का नाम क्या है? तो झारखंड की पहली महिला राज्यपाल कौन बनी थी? तो द्रौपदी मुर्मू। तो थ्री का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर फोर, झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से किसमें ग्रेफाइट बहुतायत में पाया जाता है? तो ये किसमें पाया जाता, कौन से जिलों में पाया जाता है? तो पलामू में। तो फोर का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर फाइव, झारखंड राज्य में सालाना विभिन्न प्रकार के खनिजों का क्या मूल्य है? तो झारखंड में जो विभिन्न प्रकार के खनिज पाए जाते हैं उससे सा, साल भर में राज्य को कितना इनकम होता है? तो कितना का होता है? पंद्रह हजार करोड़। तो फाइव का जो आंसर होगा वो क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पूर्वी सिंहभूम जिले का कुल भौगोलिक क्षेत्र क्या है? तो पूर्वी सिंहभूम जिले का कुल भौगोलिक क्षेत्र कितना है? तो तीन हजार पाँच सौ तैंतीस वर्ग किलोमीटर। तो सिक्स का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर सेवन, गढ़वा जिले में कितने उप विभाजन हैं? तो गढ़वा जिले में कितने हैं? तीन। तो सेवन का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर एट, प्रसिद्ध उसरी फॉल झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो ये किस जिले में स्थित है? गिरिडीह जिले में। तो एट का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर नाइन, बसंत राय को निम्नलिखित में से किसने बसाया था? तो ये किसने बसाया था? तो राजा बसंत राय ने। तो नाइन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? A. Question number ten, question number question number ten में है, खेल प्रतिभा खोज के संदर्भ में सही कथन का चयन करें। इसमें आपको बताना है कि कौन सा सही है। नंबर वन, बारह सौ रुपये का मासिक स्पेंड दिया जाता है, सही है। युवा प्रतिभा प्रतियोगिता के माध्यम से चुना जाता है, ये भी सही है। शिक्षा के साथ खेल प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है, ये भी सही है। वार्षिक अनुदान भी दिया जाता है। ये चारों ऑप्शन सही है। तो टेन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी। झारखंड में निम्नलिखित में से पाँच हजार से कम की छोटी आबादी है। तो किसकी छोटी आबादी है पाँच हजार से भी कम? तो किसकी? गौ रेट की। तो एलेवन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, झारखंड राज्य में लगभग डैश आदिवासी जनसंख्या ग्रामीण इलाकों में रहते हैं। तो कितना रहते हैं ग्रामीण इलाकों में आदिवासी जन जनसंख्या? तो नाइन्टी परसेंट। तो ट्वेल्व का जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, संथाल विभिन्न नामों के साथ सरहुल उत्सव मनाते हैं, इनमें से कौन सरहुल का दूसरा नाम है? तो सरहुल का जो दूसरा नाम है वो क्या है? बाहा। और सरहुल को फूलों का त्योहार के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? फूलों के त्योहार के नाम से भी जाना जाता है। तो थर्टीन का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा सत्य के लिए बलिदान के लिए प्रसिद्ध है? तो कौन सी जनजाति है जो सत्य के लिए बलिदान के लिए प्रसिद्ध है? तो ये खरबर। तो फोर्टीन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? डी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, छोटा नागपुर पठार निम्नलिखित औद्योगिक बस्तियों में से किसमें स्थित है? तो किसमें स्थित है? तो ये रांची में। तो फिफ्टीन का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, झारखंड विधानसभा में कुल सीटें हैं। तो झारखंड विधानसभा में कुल कितने सीटें हैं? इक्यासी सीटें हैं। तो सिक्सटीन का जो आंसर होगा वो बी।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, झारखंड का उच्च न्यायालय किस शहर में स्थित है? तो झारखंड का जो उच्च न्यायालय है वो कहाँ स्थित है? रांची में। तो सेवनटीन का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर एटीन, झारख क्वेश्चन नंबर एटीन, भारत में तांबों की खदानों में झारखंड कौन से स्थान पर है? तो कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पे है। तो एटीन का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, एशिया का सबसे बड़ा स्टील प्लांट झारखंड के किस शहर में स्थित है? तो वो झारखंड के किस शहर में स्थित है? बोकारो में। तो नाइनटीन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, झारखंड के विशेष माओवादी विरोधी बल का क्या नाम है? तो क्या नाम है? झारखंड जगुआर। तो ट्वेंटी का जो आंसर होगा वो A. Question number twenty one, Jharkhand सरकार कृषि में ग्रामीण युवाओं को लुभाने के लिए किस योजना को शुरू करने की योजना बना रही है? तो कौन सा था? आर्या योजना। तो ट्वेंटी वन का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, हजारीबाग में आमतौर पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो हजारीबाग में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो रेतीली मिट्टी पाई जाती है। तो ट्वेंटी टू का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, झारखंड के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? तो झारखंड के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? तो उत्तर में बिहार है और दक्षिण में उड़ीसा। तो ट्वेंटी थ्री का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, झारखंड एक डैश विधायकी राज्य है। तो कौन सा? एकल सदनी विधायकी राज्य है। तो ट्वेंटी फोर का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, झारखंड अपने राज्य की सीमा कितने देशों के साथ साझा करता है? इसमें क्वेश्चन पूछ दिया गया है कि झारखंड अपने राज्य की सीमा कितने देश, तो झारखंड जो राज्य है वो कोई भी देश से अपनी सीमा साझा नहीं करता है। तो ट्वेंटी फाइव का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, उतलुस और जगहिस झारखंड के किस जनजाति के वर्ग हैं? तो ये किस जनजाति के वर्ग हैं? बिरहोर। तो ट्वेंटी सिक्स का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, झारखंड के किस जिले में तोपचांची झील स्थित है? तो तोपचांची झील कहाँ पे स्थित है? ये धनबाद में। तो ट्वेंटी सेवन का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार झारखंड की पुरुष साक्षरता दर कितनी है? इसमें क्वेश्चन पूछा गया 2011 जनगणना के अनुसार झारखंड में जो पुरुष साक्षरता दर है वो कितनी है? तो 76.84 परसेंट। तो 28 का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित में से कौन झारखंड की एक मुख्य नदी नहीं है? तो इनमें कौन सी नदी है जो झारखंड की मुख्य नदी नहीं है वो आपको बताना है।
तो ऑप्शन डी जो है फल्गु, वो झारखंड की मुख्य नदी नहीं है। तो ट्वेंटी नाइन का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर थर्टी, झारखंड के कुल भौगोलिक क्षेत्र का कुल कितना प्रतिशत बंजर जमीन के अंतर्गत आता है? तो झारखंड का जो कुल भौगोलिक क्षेत्र कितना है? उनासी हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर। तो इसमें कितना प्रतिशत बंजर जमीन के अंतर्गत आता है? तो वो कितना आता है? Seven point one two percent. तो थर्टी का जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी। ये ये झारखंड दरोगा का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर का सेट चल रहा है, इसमें सिर्फ झारखंड का ही क्वेश्चन लिए हुए हैं। जब इसकी वैकेंसी आ जाएगी तो इसका रेगुलर क्लास चलेगा। सबसे पहले इसका प्रीवियस क्वेश्चन पेपर किया जाएगा ऑल सब्जेक्ट का। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल पे जुड़े रहिए। मेरे चैनल पे अभी झारखंड सीजीएल का प्रैक्टिस सेट चल रहा है, तो आप उसको भी सॉल्व कर सकते हैं और इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कीजिए। और इस चैनल में जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। Thank you.